चलिए नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? पेट की धुआंधार तैयारी हो रही है, इसीलिए यहाँ ज़्यादातर बच्चे नदारत हैं। चलिए कोई बात नहीं, प्रिपरेशन करते रहिए, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। और जितने लोग हैं वो एक बार लाइव आ जाएं और जितने इच्छुक लोग हों उन्हें सूचित कर दें ताकि हम अपनी क्लास को प्रारंभ कर पाएँ। पेट बहुत नज़दीक है, आपका प्रिपरेशन करना भी ज़रूरी है, लेकिन अगर आप अभी क्लास कर पाते हो तो और अच्छी बात है। आप एक बार सूचना दे दें अपने छात्र मित्रों को, तो हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। मेरी उपस्थिति देख करके आप इतना अंदाज़ा लगा लिए होंगे कि यहाँ पर ज़रूर फ्लूइड मैकेनिक्स से रिलेटेड कुछ ना कुछ बातचीत होगी। सिविल के बच्चे, मैकेनिकल वालों को भी आर एन जी अलग अलग से मैसेज डाल दीजिएगा कि जीडी पांडे सर आज क्लास दो बजे से प्रारंभ कर रहे हैं, तो लोग बच्चे जुड़ जाएं, क्योंकि बच्चों की आ, सोच है कि वो तीन बजे आ, का वेट कर रहे होंगे। यश रॉय, जय हिंद यश। यश आपका शायद पहला दिन है ना आज, फर्स्ट डे है। अच्छा आते हैं यश, आते हैं, ओके ओके। चलिए भाई, क्या हाल चाल है, कमेंट करके ज़रा बताइए कैसे हैं आप लोग। तैयारी वारी चल रही है बढ़िया? पेट का क्या हाल चाल है, पेट की प्रिपरेशन हो गई? बढ़िया स्कोर करिए पेट को लेकर के भी, ठीक है। आज तो एक्चुअली काफ़ी बच्चों को पता नहीं होगा, आप अलग से स्पेसिफाई करके मैसेज डाल दीजिए और पंकज जी को भी बोलिए कि वो भी आ, उसमें डाल दें ग्रुप में, ब्रॉडकास्ट में। हम लोग फ्लूइड मैकेनिक्स की प्रैक्टिस करेंगे, हम लोग फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ेंगे। हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं? फ्लूइड मैकेनिक्स, ठीक है। फ्लूइड मैकेनिक्स करने जा रहे हैं हम लोग। जय हिंद, जय हिंद। चलिए स्टार्ट करा जाए, एक बार शेयर कर दीजिए और सूचना दे दीजिए और लोग को, ताकि क्लास प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, आप इस सवाल को लगाने का प्रयास करिए, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, थोड़ा पढ़ लीजिए ध्यान से क्वेश्चन को। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है तो शायद आपको एक बार में समझ में ना आए, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए आप लोग, ठीक है। डाल दिया।
ठीक है, बताइए भाई सवाल कैसे लगेगा। इसका फार्मूला तो आप जानते ही होंगे, K is equal to क्या होता है बताइए, minus delta P upon delta V upon V, यही लगाना है आपको। अब ये कैसे लगाएंगे, सारा खेल इसी बात का है ना। लगाइए ज़रा कैसे लगाएंगे फार्मूला, बहुत सिंपल सा बात है। सबसे पहले डेल्टा पी निकालना पड़ेगा। जो लोग भी लाइव हैं वो जवाब देना शुरू करें। डेल्टा पी निकालना पड़ेगा, कैसे निकालेंगे? थ्री टू सिक्स गया है ना, तो six minus three, six minus three equal to three mega newton upon metre square. इसको चेंज करेंगे तो three into ten to the power six newton upon metre square, तो ये वैल्यू हो जाएगी three into ten to the power six, ये डेल्टा पी की वैल्यू आ गई। अरे कमेंट वमेंट करके बताओ भाई, कुछ लोग लाइव हैं या नहीं है? कुछ लोग लाइव हैं या सब लोग आ, आ, पेट के प्रिपरेशन में ही लगे हैं? चलिए, तो three into ten to the power six newton upon metre square, ये आपकी डेल्टा पी की वैल्यू आ गई। एक बार सब लोग कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं जान पाऊँ कितने लोग लाइव हैं। और डेल्टा वी की value, delta V upon V की वैल्यू निकालनी है, तो डेल्टा वी अपॉन वी की वैल्यू कितनी है, पॉइंट वन परसेंट दिया है ना, क्या दिया है, point one percent. Point one percent का मतलब क्या होता है, point one upon hundred. Point one percent का मतलब क्या होता है, पॉइंट वन अपॉन हंड्रेड। ये कितना हो जाएगा, ten to the power minus four, कितना हो जाएगा, ten to the power minus three, sorry हाँ थ्री, फोर नहीं बल्कि थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। आप इस वैल्यू को पुट करिएगा, माइनस साइन का इस्तेमाल करिएगा, वैल्यू निकल के तुरंत आ जाएगी। बताइए कितना आ जाएगी। हाँ अच्छा, कुछ बच्चों ने बताया, यश रॉय ने बता दिया, वेरी गुड बेटा। तो कितनी हो जाएगी, minus three into ten to the power six upon minus ten to the power minus three. Minus से माइनस कट जाएगा, ये ऊपर जाएगा, तो three into ten to the power कितना होगा यहाँ पे, यहाँ कितना होगा बोलो, ये सिक्स है, ये ऊपर जाएगा तो ten to the power six plus three nine हो जाएगा ना। Ten to the power six plus three यानी टेन टू द पावर नाइन हो जाएगा। ये वैल्यू आएगी, कहीं दिया है वैल्यू, ये दिया हुआ है B part. So B is the correct option, B is the correct value, this is the correct value. चलिए आगे बढ़ते हैं जरा, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। What is the unit of dynamic viscosity of a fluid termed poise equivalent to. जिसे आप पॉइज कहते हैं, जिसे आप पॉइज कहते हैं, जिसे आप पॉइज कहते हैं, उस पॉइज के बारे में पूछा जा रहा है कि उस पॉइज की वैल्यू कितनी होती है। जिसे आप पॉइज कहते हैं उसके बारे में क्वेश्चन है कि उस पॉइज की वैल्यू कितनी होती है।
कितनी वैल्यू होती है बराबर बताइए? One poise is equal to, उस पॉइज का ही नाम होता है dyne upon centimetre square into second. Poise का नाम क्या होता है? Dyne upon centimetre square into second, ये होता है पॉइज ना। अच्छा मेरे को कोई बताएगा एक न्यूटन में कितना डाइन होता है? कोई बताएगा मेरे को? बताए जरा। ये आपके लिए एक सवाल है, ये सवाल आपके लिए है, इसका आंसर तो सी पार्ट हो गया। ये सवाल आपके लिए है कि एक न्यूटन में कितना डाइन होगा। मुझे लगता है कि आ, संदेश कन्वे नहीं हो पाया था सब तक बच्चों तक, इसलिए शायद बच्चे और नहीं पहुंच पा रहे हैं। ठीक है, बोलो भाई। हाँ, good afternoon Rohit, good afternoon. हाँ, आज की क्लास दो बजे से हम लोग ने किया है। आप अपने फ्रेंड सर्कल में सूचित कर दीजिए जो लोग रोज आते हैं क्लास करने। आज मेरी क्लास दो बजे से ही है। तो ये इसका कोई जवाब बताएगा स्टूडेंट, कोई बताएगा? बताओ भाई, बोलो। प्रणाम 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 समर। आप लोग मेरा इंतज़ार तीन बजे कर रहे होंगे ना कि सर सर जी तीन बजे आएंगे, और आज मैं समय से पहले ही आ गया। हम्म, तो एक क्लास थोड़ी सर टाइम चेंज कर दिया। हाँ बेटा, टाइम थोड़ा चेंज करना पड़ा, मेरा ध्यान से कल मुझे उतर गया था, मुझे कल ही आप लोग को इन्फॉर्म कर देना चाहिए था, तो थोड़ा ये मिस टेक हो गया। तो इस मिस्टेक को हम लोग मैनेज कर देते हैं। जितने लोग आए हैं हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं, पढ़ते हैं हम लोग। आप अपने ग्रुप में शेयर कर दो ना, जितने भी बच्चे आ, क्लास करते हैं ग्रुप में शेयर कर दो, तो आप तक लोग पहुंच जाएंगे। ज़्यादातर संख्या जो है जनता वो इस समय पेट की परीक्षा में लगी हुई है ना, पेट की एग्जामिनेशन में लगी हुई है। और इधर सारी वैकेंसीज अनाउंस हो रही हैं। गुजरात में भी वैकेंसी आपके लिए अनाउंस हुई है। टेलीग्राम चैनल पे मैंने गुजरात की वैकेंसी का डिटेल और उसका पिक्चर, उस सारी चीज़ें मैंने आपको भेजी हैं। तो अगर आपने टेलीग्राम चैनल नहीं डाउनलोड देखा है, ज्वाइन किया है, तो ज़रूर कर लीजिए। उसमें मैंने कल शाम को भिजवा दिया था। हाँ मैं समझ रहा हूँ, दिस इज़ द मिस्टेक जो है, आपको टाइम पहले हो गया आज, कोई बात नहीं। जितने भी लोग आए हम लोग पढ़ लेते हैं, बाकी लोग बाद में देख लेंगे वीडियो, कोई समस्या वाली बात नहीं है। आइए बच्चों सवाल लगाते हैं। वन न्यूटन इक्वल टू क्या बताया आप लोगों ने? Ten to the power five dyne, ये बताया आपने, ten to the power five dyne. सोचो एक न्यूटन में Ten to the power five dyne थी, ठीक है ना, ten to the power five dyne, ten to the power five dyne के बराबर एक न्यूटन। एक जो है हमारे सर थे, वो अपनी वाइफ को हमेशा न्यूटन बुलाते थे, ठीक है ना, हमेशा कहें न्यूटन न्यूटन, तुम बहुत, तुम तो न्यूटन जैसी हो। तो हम लोगों ने मैडम को बताया कि मैडम एक न्यूटन में ten to the power five यानी एक लाख डाइन होती हैं, तो आप समझ लो सर आपको क्या कहना चाहते हैं। फिर मैडम और सर का झगड़ा हो गया। तो ये सारा कुछ याद रहना चाहिए आप लोगों को, एग्जामिनेशन में पूछ लेता है कई बार, ठीक है ना। चलिए आज की क्लास के बाद हम लोग कुछ दिन का ऑफ रखने वाले हैं, 21 से 24 तक, 25 से फिर हम लोग नए फॉर्मेट में मिलेंगे आपसे। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके स्क्रीन पर है, ध्यान से देखें, उसका जवाब बताएं। What is the pressure difference between inside and outside of the droplet of water? Inside और आउटसाइड ड्रॉपलेट ऑफ वाटर। देखो जैसे ही ड्रॉपलेट की बात करी जाती है ना, जैसे ही ड्रॉपलेट की बात करी जाती है तो सिग्मा इज इक्वल टू कितना होता है, पी डी बाई फोर। तो P is equal to कितना हो जाएगा, four sigma is equal to P D हो जाएगा। तो P is equal to कितना हो जाएगा, फोर सिग्मा बाई डी, है कि नहीं। तो आंसर क्या बनेगा इसका, मुझे लगता है इसका आंसर कहीं ए बी सी डी में दिख रहा है। हाँ बोलो भाई, कहीं दिख रहा है आपको? बी में दिख रहा है आंसर ना, बी में। हाँ, तो P is equal to four sigma upon D हो गया। हालांकि इस फॉर्मूले को मैंने और अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि ये यहाँ पे P कैसे डेल्टा P होता है। एक्चुअली होता क्या है, ये डेल्टा P होता है ना, ये P नहीं है, बल्कि कायदे से क्या होना चाहिए, हाँ प्रेशर डिफरेंस लिखा भी है तो कोई बात नहीं, ये डेल्टा P है, delta P is equal to four sigma upon D. Delta P में जो है ये इसमें किस किस पी वन क्या है, माइनस पी टू क्या है, इन सबको मैंने बार बार एक्सप्लेन किया है। और अगर आपको कोई डाउट हो तो हमारी सरफेस टेंशन वाली क्लास आप देख लोगे तो आपको ये सारी क्लैरिटी आ जाएगी। सरफेस टेंशन मैंने दो क्लासेस पढ़ाई हैं, ठीक है, देख लेना आप। फोर देखिए, surface tension is due to, surface tension का रीज़न क्या है, सरफेस टेंशन का कारण क्या है, बताओ भाई क्या कारण है। Viscous force, cohesion, adhesion, the difference between adhesive and cohesive force, because of what you will find the surface tension in the liquids. बताओ क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या होगा। सेंटर वेंटर सब लोगों का देख लिया आप लोगों ने, एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया। फोर का आंसर क्या होगा, cohesion. Surface tension is due to cohesion, surface tension is due to cohesion.
ठीक है ना। इसीलिए जब टेम्परेचर बढ़ता है, इसीलिए जब टेम्परेचर बढ़ता है तो कोहेसिव फोर्सेज आपस में क्या होते हैं, घटते हैं, और कोहेसिव फोर्सेज घटते हैं तो चूंकि सरफेस टेंशन कोहेसिव फोर्सेस पर ही डिपेंड करता है, इसलिए सरफेस टेंशन की वैल्यू भी क्या होती है, घटती है। टेम्परेचर घटता जाएगा, सरफेस टेंशन घटता जाएगा, टेम्परेचर घटता जाएगा, सरफेस टेंशन घटता जाएगा, टेम्परेचर, सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, सरफेस टेंशन घटता जाएगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, सरफेस टेंशन घटेगा। और किसी बहुत बड़े टेम्परेचर पर, at a very high temperature, at a very high temperature surface tension की वैल्यू कितनी हो जाती है, इसकी वैल्यू, सरफेस टेंशन की वैल्यू कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रिटिकल टेम्परेचर ना। चलो आगे बढ़े। Which one of the following is the bulk modulus K of the fluid? Bulk modulus के बारे में क्वेश्चन है, बल्क मॉडुलस के के बारे में क्वेश्चन है। बताओ, के के दो फॉर्मूले आप अमूमन याद रखते हो, के के दो फॉर्मूले अमूमन आप याद रखते हो। एक फॉर्मूला तो आपका बड़ा सिंपल है, के इज इक्वल टू कितना होता है, delta P upon delta V upon V। ये तो सब लोग याद रखते हैं, माइनस साइन लगा देते हैं। And this is called bulk modulus, this is known as bulk modulus. ये फॉर्मूला तो आपको याद रहता ही रहता है। एक आध फॉर्मूले और आपको याद होंगे शायद इससे रिलेटेड, के से रिलेटेड, बताओ भाई। हाँ जी, एक फॉर्मूला आपको और याद होना चाहिए। मैं हमेशा आपसे कई बार बताया हूँ कि के के दो फॉर्मूले याद रखा करो। अगर हम बल्क मॉडुलस की बात करें ना तो हमें दो फॉर्मूले याद रखने हैं। We have to learn two formula, we have to learn two formula, हमें दो फॉर्मूले याद रखने हैं। तो एक फॉर्मूला तो ये वाला है, दूसरा कौन सा याद रखना है, दूसरा कौन सा याद रखना है, दूसरा याद रखना है ये वाला। एक फॉर्मूला देखो ये वाला है, एक फॉर्मूला और याद रखना है ये वाला, जो कि आपके एग्जाम का क्वेश्चन है, rho into D P by do, rho into D P by D, D P by D rho. तो के के दो फॉर्मूले ही आपको याद करने होते हैं, एक ये और एक ये। बल्क मॉडुलस की जब जब चलेगी बात तब तब आपको ये दोनों फॉर्मूले पूछे जा सकते हैं। इसलिए जब भी आप के के बारे में पढ़िए ना तो दो फॉर्मूले याद कर लीजिए, एक इसके बारे में याद कर लीजिए और एक इसको याद कर लीजिए, ठीक है ना। अमूमन अगर आप जेईई की तैयारी कर रहे हैं तो आप मान के चलिए इस पर फॉर इस पर क्वेश्चन आ सकता है। ये फॉर्मूला भी पूछता है लेकिन इस पर क्वेश्चन का एप्लीकेशन भी हो सकता है। अमूमन ये वाला जब फॉर्मूला है, ये जस्ट फॉर्मूला ही पूछता है। कभी कभी जब उसको अच्छा क्वेश्चन पूछने का मन है, जब एग्जामिनर थोड़ा समझदार है और बढ़िया स्मार्ट एग्जामिनर है और उसका मन है जरा हम बच्चों को चेक करें कि बच्चे खाली रट रट के ही आए हैं या कुछ सीख के भी आए हैं, तो वो फिर इस पर भी क्वेश्चन पूछ लेता है। इस पर एक आध क्वेश्चन मैंने अपनी क्लासेस में कराई होंगी, आप नहीं कर पाए हैं तो फिर से हम फ्लूइड शुरू करने वाले हैं पच्चीस तारीख से, तब हम लोग करेंगे इस पर। बात समझ में आया? चलिए भाई, अब तो ये मैच द फॉलोइंग आ गया। मैच द फॉलोइंग तो आप बढ़िया से करना चाहिए आपको। मैं एक बार स्क्रीन से हट जाऊं क्योंकि आपको दिख नहीं रहा होगा। देख लीजिए ज़रा एक बार, बताइए आंसर क्या होगा इसका। बताइए इसका आंसर क्या होगा भाई। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बताइए, मैच द फॉलोइंग। हम्म, आराम आराम से लगाइए, आज की क्लास तो एकदम आराम आराम से चल रही है, बच्चे भी आराम आराम से आए हैं, आराम आराम से पढ़ाया जा रहा है। क्या आंसर होगा भाई, मिला आंसर इसका? हाँ, यश रॉय ने कहा चार तीन एक दो। आइए मिला लेते हैं। कैपिलरिटी का संबंध किससे है? कैपिलरिटी का संबंध इन सब में देखा जाए तो किससे है? सरफेस टेंशन से, यानी ए का फोर है ना। कैपिलरिटी का फॉर्मूला नहीं पढ़ते हो आप, एच इज इक्वल टू क्या पढ़ते हो? H is equal to four sigma cos theta upon rho G D, पढ़ते हो ना फॉर्मूला। तो ए आपका फोर से मिल गया, बी किससे मिलेगा आपका? वेपर प्रेशर का कैविटेशन से है, यानी वन से मिल गया। बी मिल गया वन से। सी किससे मिलेगा आपका? विस्कोसिटी किससे मिलेगा? विस्कोसिटी shear फोर्स से मिल गया। और स्पेसिफिक ग्रेविटी किससे मिलेगा? ये आपका डेंसिटी ऑफ वाटर से। तीन चार एक तीन दो कोई भेजा था अभी, चार एक तीन दो कोई तो भेजा था, चार एक तीन दो। हाँ यश रॉय सही है। रोहित सी नहीं होगा बेटा, डी होगा ना, चार एक तीन दो डी होगा। डाउट है क्या रोहित इसमें? बोलो भाई रोहित, क्लियर है ना? सिक्स का डी होगा ना, सी नहीं होगा, क्योंकि देखो डी डी से मैच कर रहा है ना आंसर। चलिए।
With increase in the pressure the bulk modulus of elasticity, अगर हम प्रेशर को इंक्रीज करें तो बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी में क्या प्रभाव पड़ता है, क्या होता है बताइए ज़रा। ये वा, ये वाला क्लियर है ना सबको, इसमें कोई कोई दिक्कत तो नहीं है, सबको एकदम कंफर्म है ना ये वाला? बोलो भाई, इसमें कोई डाउट है क्या छः नंबर में? बोलो। हम्म, क्लियर है। तो सेवन की तरफ आगे बढ़े। With increase in the pressure the bulk modulus of elasticity, अगर कह रहा है कि प्रेशर को हम बढ़ा दें, अगर हम प्रेशर को बढ़ा दें तो बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा बताइए, क्या फर्क पड़ेगा बताइए, क्या बोले? अगर इसको बढ़ाएंगे तो क्या फर्क पड़ेगा? पेट के एग्जामिनेशन में जो लोग पेट देने जा रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं इंक्रीज करेगा, इंक्रीज करेगा डिक्रीज करेगा, बताओ भाई, और लोग बताएं क्या आंसर आएगा इसका। इट विल बी इंक्रीज्ड और डिक्रीज्ड? इंक्रीज करेगा ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। The pressure at a point in water column is 3.924 newton per centimetre square. देखो बेटा, what is the corresponding height of water. देखो ऐसे क्वेश्चन, जो ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है ना, ऐसे क्वेश्चन को लगाने का एक ही फॉर्मूला है, सिंपल फॉर्मूला है ऐसे क्वेश्चन को लगाने का, और वो फॉर्मूला क्या है, P is equal to rho G H. बहुत क्लियर फॉर्मूला है, सिंपल फॉर्मूला है कि यही फॉर्मूला लगना है। लेकिन ऐसे क्वेश्चन को लगाते समय आपको एक बात का विशेष ध्यान देना है कि जैसे ये यूनिट वगैरह का मिस्टेक ना करिएगा। देखिए यहाँ पे कितना अच्छा आपको टहलाया है उसने, यहाँ उसने दे दिया आपको सेंटीमीटर में, किसमें दे दिया, सेंटीमीटर, यानी सेंटीमीटर में, सीएम में। और यहाँ पर सारे आंसर किसमें दिए हुए हैं, ये सारे आंसर दिए हुए हैं मीटर में। तो सेंटीमीटर वाला मीटर में आंसर आ रहा है, गिवन है सेंटीमीटर में, आ रहा है आंसर मीटर में। ऐसी अवस्था में, ऐसी कंडीशन में ज़रूरत किस बात की है? ज़रूरत इस बात की है कि आपको यूनिट कन्वर्जन क्या आना चाहिए अच्छे से, यूनिट कन्वर्जन आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, आपको यूनिट कन्वर्जन अच्छे से आना चाहिए, ठीक है ना। जब इसको आप कन्वर्ट करेंगे तो वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। सवाल लगाइए जरा, ये सवाल लगा लेंगे, कोई दिक्कत आएगी? The pressure at a point in water column is this. Pressure दिया हुआ है ना, बोलो प्रेशर दिया हुआ है, क्या दिया है प्रेशर की वैल्यू? तो P is equal to rho G H लगाओगे, अगर यूनिट सही सही कन्वर्ट करोगे तो आंसर सही आ जाएगा, और अगर गड़बड़ी यूनिट की हुई तो आंसर होगा गलत। बात समझ में आया ना? बोलो भाई, समझ में आ रहा है? तो क्या लगाओगे? P is equal to rho G H. P की वैल्यू कितनी दी हुई है? 3.924। बोलो 3.924 रखेंगे या फिर इसमें कोई चेंज करेंगे? इसमें कोई चेंज करेंगे? कोई एक आंसर दिया है बी पार्ट, रोहित बी तो गड़बड़ लग रहा है यार, देखते हैं। अब चेंज करेंगे तो टेन टू द पावर ये फोर हो जाएगा ना। रो की वैल्यू है वाटर कॉलम ही है तो एक हज़ार, जी की वैल्यू है नाइन पॉइंट एट वन, एच की वैल्यू है एच, तो एच की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं। क्या आएगा? एक बच्चा चार मीटर कह रहा है, मेरे को भी लगता है कि आंसर चार मीटर ही है। रोहित आप ज़रा चेक कर लो एक बार, आपका छः क्यों आ रहा है? रोहित के अकॉर्डिंग आंसर छः आ रहा है ना, मुझे लगता है इसका आंसर चार आएगा। एक बार रोहित चेक कर लो। ऐसे ऐसे भी देखो ना, अगर ऐसे देखो कैलकुलेशन देखो जरा, आसान सा कैलकुलेशन ही है। अगर यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हो, देखो गड़बड़ नहीं होगा, बहुत सिंपल कैलकुलेशन है। देखो यहाँ पे ना इसको क्या लिख सकते हो, उनतालीस दशमलव दो चार गुणित दस के घाते तीन लिख सकते हो। और यहाँ क्या लिख सकते हो, एक हज़ार को भी दस के घाते तीन इंटू नाइन पॉइंट एट वन गुणित फोर। अब देखो इससे ये कट गया, और ये कितना है, ये अप्रॉक्स चालीस है, ये कितना है, ये अप्रॉक्स चार है, तो एच इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, चालीस बटे चार, तो अप्रॉक्स में कितना आ जाएगा, सॉरी अप्रॉक्स दस है ये ना, अप्रॉक्स दस है, तो चालीस बटे दस तो कितना आ जाएगा, चार, यानी एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार मीटर। देखो सवाल लगाते समय ना कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं हो तो बहुत अच्छी बात है, आप लोग थोड़ा इस पर काम करिएगा। सबसे ज़्यादा जानते हो क्या परेशानी होती है, जब बच्चे सिली मिस्टेक करते हैं। सिली मिस्टेक, सिली नामी है, सिली का मतलब क्या होता है, बेवकूफ़ी भरी गलतियाँ। तो सिली मिस्टेक्स बहुत अवॉइड करिएगा। आपको ऐसी गलती नहीं करनी है जिससे जब आप पेपर दे के आए तो आप कहें, एक शब्द निकलता है, मैंने बहुत सारे बच्चों के मुंह से देखा है, मैं बोलूँगा ये गलती कैसे हुई, तो बोलेंगे अरे सर, अरे सर ये तो ऐसे हो गया, अरे हे गड़बड़ हो गया। ये जो अरे सर है ना, ये अरे सर बाद में बहुत दुख देता है, मुझे नहीं देता है, आप, आप ही लोग को देता है। तो ये अरे सर वाला जो मिस्टेक है वो आपका एकदम बिल्कुल सेट कर देगा। तो कोशिश किया करिए सिली मिस्टेक्स ना हो। अच्छा, रोहित ने आंसर सही निकाला था, गलती से ऑप्शन गलत बोल दिया। ओके ओके रोहित, तब कोई दिक्कत नहीं। आपने अगर आंसर सही निकाल लिया है तो मतलब आपको ना प्रोसेस पता है कि सवाल लगाना कैसे है। Mechanism should be very good, the process by which you are solving the question that should be perfect. Answer आना ना आना ये तो चलता रहता है, या गलती हो जाना या आपने बी लिख दिया वो चलेगा आपका। मैं हमेशा देखो ना, मैं तो हमेशा आपने देखा होगा कभी भी मैं ना इस पर भी बहुत जोर नहीं देता हूँ कि आपका आंसर आता है कि नहीं। आंसर वेंसर तो आता रहता है भैया, mechanism, the process by which you are trying to solve the question that should be perfect, वो एकदम परफेक्ट होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। The pressure in pascal corresponding to three centimetre column of mercury is, बताइए इस सवाल का जवाब बताइए क्या होगा। पास्कल्स में प्रेशर निकालने को कह रहा है, क्या इसका आंसर होगा बताइए, लगाइए सवाल, बताइए इसका आंसर क्या होगा। The pressure in pascal corresponding to three centimetre column of mercury is, फिर वही फॉर्मूला लगाना है, P equal to rho G H। लगाओ जरा, बताओ क्या आएगा। ये तो बहुत सिंपल है। अच्छा सोचो सिंपल है, ये जानते हो ये वाला क्वेश्चन कहाँ आया है? ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आया, आज जितने क्वेश्चन मैंने कराए हैं सारे ही क्वेश्चन कहाँ आए हुए हैं? सारे के सारे क्वेश्चन आए हैं ईएससी में, सारे क्वेश्चन आए हैं आपके ईएससी में, सारे के सारे क्वेश्चन आपके किस चीज़ के क्वेश्चन हैं? आईएएस एग्जाम के क्वेश्चन है। ये वाला क्वेश्चन भी किसका है? ईएस का है। अब बताओ ईएस में इतना सिंपल क्वेश्चन पूछता है और क्या पूछे आपसे बताओ। और जानते हो जेई और एई एग्जामिनेशन का एक सिंपल पैटर्न होता है, चाहे वो जेई एग्जामिनेशन हो चाहे वो एई की परीक्षा हो, एकदम सिंपल पैटर्न होता है कि डिक्टो ईएस वाले क्वेश्चन कॉपी पेस्ट कर देते हैं। क्या कर देते हैं? Copy paste of ESC question. ESC के क्वेश्चंस क्या करते हैं? कॉपी पेस्ट मार देते हैं।
समझ में आया ना? तो ऐसे क्वेश्चन आपके लिए बहुत बेनिफिट हैं आ, करेंगे। चलो भैया लगा लेते हैं फटाफट। आज क्वेश्चंस मैं भी बहुत ज़्यादा आपके लिए लेके नहीं आया हूँ, मुझे पता है बच्चे कम ही रहेंगे, ज़्यादा क्वेश्चन आज करा देंगे तो दिक्कत होगी। एक क्वेश्चन और है इसके बाद, तो आपको जल्दी खाली हो जाएंगे, उसके बाद शिवेंद्र सर आपको क्लास लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग 25 तारीख को मिलेंगे, तो आपसे उम्मीद करेंगे कि आप पूरी संख्या में फिर दल बल के साथ उपस्थित रहेंगे, तो फिर आपके साथ बात करने में और मज़ा आएगा। P is equal to क्या होगा, देखिए रो जी एच, रो की वैल्यू दी हुई है, कॉलम ऑफ मरकरी, मरकरी का रो कितना होता है तेरह हज़ार छः सौ, जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट वन और थ्री सेंटीमीटर, थ्री मतलब तीन बटे सौ ना, कितनी वैल्यू आ जाएगी बताइए। बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है, मल्टीप्लाई या सिर्फ गुणा करना है। गुणा करने का नंबर दे रहा है आपको, सोचो गुणा करने का नंबर दे रहा है। आई थिंक uh, कितना आंसर आएगा लगाइए जरा, अप्रॉक्स अप्रॉक्स आंसर निकाल लीजिएगा, अगर एग्जैक्ट नहीं मिलता है ना तो अप्रॉक्स आंसर भी मैच कर जाएगा, क्योंकि ईएस के क्वेश्चन में अप्रॉक्सीमेटेड वैल्यूज चलती हैं, उसमें नहीं चलता है आपका एसएससी जेई में नहीं, लेकिन ईएस में चलता है, दिया रहता है। हाँ I think four double zero two point four eight, हाँ something like that, four double zero two point four eight, this should be the answer I think. दिया है कहीं नहीं दिया है ना, तो आंसर क्या होगा फिर इसका, जब दिया नहीं है तो क्या आंसर लगाओगे, जो सबसे अप्रॉक्सीमेटेड हो लगा दो, वो उनतालीस सौ चौरानवे दशमलव तीन है। बात समझ में आया ना? तो अप्रॉक्सीमेटेड वैल्यू आप दे सकते हैं। देखो ये ये तो अप्रॉक्स है नहीं, तो लगभग आठ हज़ार है, ये लगभग चार हज़ार है, ये लगभग ढाई हज़ार है, ये लगभग पंद्रह सौ है, ठीक है। तो it should be B option. समझ गए ना अप्रॉक्सीमेटेड वैल्यू का खेल। टेन की तरफ आगे बढ़ते हैं। टेन बताइए, टेन थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लीजिए, अच्छा क्वेश्चन है और ये एक मिनट आपका ले भी लेगा लगाने में, बहुत डिफिकल्ट कुछ नहीं है, है सिंपल ही। कह रहा है कोई hydraulic press has a ram of 20 centimetre dia and plunger of 5 centimetre dia. मतलब यहाँ पे कुछ इस तरह का रैम है मान लीजिए, सिंपल है, थोड़ा अगर आप पढ़े होंगे ठीक ठाक तरीके से तो आपको आइडिया होगा, नहीं पढ़े होंगे तो आज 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 पढ़ लेंगे, इसमें कोई बहुत बड़ी समस्या वाली बात नहीं है। तो इस तरह का है, इधर का डाया कह रहा है फाइव सेंटीमीटर है। ऐसे सवालों में ना कैलकुलेशन थोड़ा होता है बस, और कुछ दम नहीं होता है, आप डरा मत करो ऐसे सवालों को। नहीं सॉरी, यहाँ ट्वेंटी सेंटीमीटर डाया है और यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर डाया है। अच्छा भाई, the force required at the plunger to lift the force of इतना, यहाँ जो फोर्स है देखो ये फोर्स की वैल्यू दी हुई है सोलह गुणित दस के घाते चार, कितना दिया हुआ है सोलह गुणित दस के घाते चार।
सोलह गुणित दस के घाते चार न्यूटन। इसको लिफ्ट करना है ना, इसको आपको लिफ्ट करना है, इसको लिफ्ट करना है तो फोर्स कहाँ लगाओगे, यहाँ फोर्स लगाओगे, यहाँ फोर्स लगाओगे, और यही एफ की वैल्यू आपसे पूछ रहा है। तो बड़ा सिंपल फंडा है, हमारे पास्कल अंकल बता गए हैं, पास्कल अंकल बताए हैं कि यहाँ पर जब फोर्स जो लगेगा वो फोर्स इक्वली यहाँ पे ट्रांसमिट हो जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, हम एक सिंपल फंडा यूज़ कर सकते हैं। क्या सिंपल फंडा यूज़ कर सकते हैं कि F one upon A one is equal to F two upon A two. बोलो यार, सिंपल फंडा है कि नहीं, बोलो भैया। तो F one, F one upon A one is equal to F two upon A two, ये आई थिंक पकड़ में आ रहा है सबको। थ्री नाइन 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 अप्रॉक्स, अच्छा हाँ जी जी जी, अप्रॉक्स वैल्यू वही आएगी, ठीक है ना। तो बताओ कितना हो जाएगा ये, चलो एफ वन को एफ मान लेते हैं या एफ वन ही मान लो, निकालना वही है, पाई बाई फोर और ये पाँच का स्क्वायर कर दो इधर। एफ टू की वैल्यू दिया हुआ है सोलह गुणित दस के घाते कितना दिया हुआ है, चार, अपॉन ए टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाई बाई फोर ट्वेंटी के पावर फोर। इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करके एफ वन की वैल्यू निकाल लेना। एफ वन अच्छा ना लग रहा हो तो इसको एफ बोल देना, बात समझ में आया। निकालोगे तो कुछ भी वैल्यू आएगा, I think ten to the power four आएगा न्यूटन, और यही आपका आंसर हो जाएगा। आंसर में one into ten to the power four दिया है तो डी आंसर हो जाएगा। सवाल लगाने का तरीका यही होगा जो मैंने आपको बताया। मैं हमेशा की तरह आपसे जो कहता हूँ उस बात को फिर से दोहराऊंगा, सवाल का आंसर निकाल लेना that should not be the target. सवाल जिस मैकेनिज्म से आप लगाते हो, बाई जिस प्रोसेस से आप लगाते हो, that process must be perfect. अगर प्रोसेस नहीं परफेक्ट है तो आप बहुत ही छोटी रेस के घोड़े हैं। अगर लंबी रेस दौड़ना है, the process and the concept behind the question that must be neat and clean and it should be perfect. चलिए, उम्मीद करता हूं कि पेट के एग्जाम बहुत अच्छे से देंगे आप सब लोग, फोड़ के आएंगे। और आप सबसे उम्मीद करता हूं जो लोग पेट का एग्जाम नहीं देने जा रहे हों, जो घर पे रहेंगे, उनसे उम्मीद करता हूं कि आप घर पे पढ़ाई करेंगे। आप रक्षाबंधन का त्यौहार है उसको मनाएंगे। मेरी तरफ से भी रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। आप घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। फिर आपसे पच्चीस तारीख को मुलाकात होगी। आप हमारा टेलीग्राम चैनल डाउनलोड ज्वाइन कर लीजिए, व्हाट्सएप पे आप जुड़े ही हैं। फिर भी अगर कोई इशू हो, कोई समस्या हो, कोई इन्फॉर्मेशन हो तो आप मेरे नंबर पर डायरेक्ट भी मुझसे बात कर सकते हैं। पच्चीस से कई सारी नई प्लानिंग है, उन नई प्लानिंग के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.